नमस्कार दोस्तों, आगे हम एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में आज हम बात करेंगे एक ऐसे penny stock के बारे में जो कि आपको अच्छे रिटर्न बना के दे सकता है। बट दोस्तों एक बात ध्यान रखना, penny stocks में जितने ज्यादा रिवॉर्ड रहता है उतना ज्यादा रिस्क भी रहता है, तो आप इसमें अपना ज्यादा इन्वेस्टमेंट मत करना। आप अपने पोर्टफोलियो का सिर्फ एक से दो परसेंट पैसा ही इन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना। दोस्तों वैसे मैं आपको बता दूं, अगर आपका पोर्टफोलियो का साइज थोड़ा ज्यादा बड़ा है तो आप अपने उसके हिसाब से इसमें इन्वेस्ट करना। बट अगर मैं आपको नॉर्मली सजेस्ट करूं तो आप इसमें सिर्फ 500 से 1000 रुपीज तक इन्वेस्ट कर सकते हो। बाकी दोस्तों इन्वेस्टमेंट आपका है, आप इसमें अपने इन्वेस्टमेंट को बढ़ा भी सकते हो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, और आप इसको कम भी कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जिस स्टॉक के बारे में हम बात कर रहे हैं उस स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देखोगे तो वो 405 करोड़ का है, और करंट प्राइस अगर हम स्टॉक का देखें तो वो दो रुपए पैंतीस पैसे का है। और अगर 52 वीक्स का इसका हाई प्राइस देखें तो पांच रुपए सोलह पैसे का था, और इसका लो प्राइस जो है दो रुपए तैंतीस पैसे का था। स्टॉक पी इसका 224 का है, बुक वैल्यू इसकी टू रुपीज की थी। डिविडेंड इन्होंने अभी तक नहीं प्रोवाइड कराया है क्योंकि कंपनी छोटी है, अभी अपने आप को ग्रो कर रही है। दोस्तों आरओसी देखें तो इसका 1.09% का आरओसी देखने को मिलता है। आरजी इसका आपको 0.18% तक का देखने को मिलता है आरओई। और दोस्तों फेस वैल्यू की बात करें तो वन रुपीस की है। प्रमोटर की होल्डिंग इसमें 19.6 परसेंटेज है। दोस्तों प्रमोटर की होल्डिंग कम है, ये इसका एक ड्रॉबैक है। बट मैं आपको बता दूं ये स्टॉक्स जो है इन्फोसिस जैसे एक आईटी सेक्टर में काम करता है, तो आपको ये अच्छे रिटर्न बना के दे सकता है। दोस्तों कंपनी के प्रोज के बारे में बात करें तो आप देख सकते हो कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेट फ्री है, कंपनी के पास कोई कर्जा नहीं है, और स्टॉक जो है इसकी बुक वैल्यू का 1.16 टाइम पे ट्रेड कर रहा है। और अगर डेटर डेज की देखें तो इन्होंने अपने डेट को भी इंप्रूव किया है। और दोस्तों company working capital requirement have reduced from six two point one days to twenty four point zero days. और दोस्तों अगर हम कॉन्स के बारे में बात करें तो कंपनी ने जो है डिलीवर्ड किया है पुअर सेल्स को, बट अगर प्रमोटर की होल्डिंग देखें तो वो भी बहुत लो है 19.6 परसेंटेज की, जो जैसा कि मैंने आपको बताया था। अगर हम कंपनी के सेल्स के बारे में बात करें तो आप देख सकते हो मार्च 2017 में कंपनी ने 36 करोड़ की सेल जनरेट करी है, मार्च 2018 में 34 करोड़ की सेल जनरेट करी है, और at the time of Covid भी इन्होंने 37 करोड़ की सेल जनरेट करी है। मार्च 2021 में इन्होंने 34 करोड़ की सेल जनरेट करी है और मार्च 2022 में 34 करोड़ बासठ लाख की सेल जनरेट करी है। और लास्ट टीटीएम में आप देखोगे तो इन्होंने छत्तीस करोड़ बासठ लाख करोड़, छत्तीस करोड़ बासठ लाख की सेल करी है। दोस्तों अगर इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया प्रमोटर की होल्डिंग इसमें कांस्टेंट रही है 2020 से 2022 तक 19.65 की। और दोस्तों एफआईएस की होल्डिंग थोड़ी सी इंक्रीज हुई है 0.03% की, डीआईएस की होल्डिंग इसमें नहीं है और गवर्नमेंट का एनरोलमेंट इसमें 0.03% का है। और दोस्तों पब्लिक की इसमें होल्डिंग 82.28% तक की है। तो दोस्तों आप देख सकते हो गवर्नमेंट का भी एक छोटा सा इन्वॉल्वमेंट है इसमें, एफआईएस का भी छोटा सा इन्वॉल्वमेंट है, तो आप इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में कंसिडर कर सकते हो। इस स्टॉक का नाम है एफसीएस सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन लिमिटेड। तो दोस्तों आप इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो, ये आपको अच्छे रिटर्न बना के दे सकता है। बाकी दोस्तों आपका इसके बारे में क्या ख्याल है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और दोस्तों ऐसे यूजफुल कंटेंट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक करो।